चेलक सर की कक्षा में स्वागत है। आइए आज सीखते हैं, बेस सीखते हैं गणित का। नंबर्स, नंबर्स क्या होते हैं, उसके प्रॉपर्टीज, नेचुरल नंबर्स, तो होल नंबर्स, इसकी प्रॉपर्टी सीखेंगे। तो आइए सीखें। Today we went to learn natural numbers, प्राकृतिक संख्याएँ। तो let's learn what is natural number. The question is that what is a natural number? Then answer is that the number used for counting. The number used for counting is called a what? Natural number. The, and the group of natural number is represented by capital N, like a 1, 2, 3, 4, 5, etc. इसका है तो हिंदी में इस चीज को समझें तो प्राकृतिक संख्याएँ, तो गिनने के लिए जो संख्याएँ प्रयोग में लाई जाती हैं उसे हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं। और प्राकृतिक संख्या के, अ, समूह को बड़े एन से दर्शाते हैं, कैपिटल एन से, जैसे कि 1 2 3 4 5 इत्यादि। अब इसमें दो चीज हमको समझना है, अ, सक्सेसर, सक्सेसर एंड, एंड प्रीडिसेसर। तो सक्सेसर मतलब इन हिंदी परवर्ती एंड प्रीडिसेसर पूर्ववर्ती, ठीक है। तो suppose, uh, a number is 5, it may be 6 7, uh, जो भी आप उदाहरण ले सकते हैं, uh, समझने के लिए हमने लिया तो 5। तो when we added 1 in a natural number, natural number से हम एक जोड़ देते हैं, उस पर एक जोड़ दिया तो क्या हो गया ये 6। तो द 6 इज अ सक्सेसर, परवर्ती संख्या हो गया किसका, 5 का, 5 का परवर्ती संख्या हो गया। उसी प्रकार predecessor, if we subtract, subtracted 1, यदि हम इस परवर्ती संख्या में माइनस वन कर दें या यही ले लें 5 ले लें, 5 and minus one is equal to 4, तो 4 क्या है, 5 का पूर्ववर्ती संख्या है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब इसके प्रॉपर्टी को हम समझते हैं। Okay, then properties of natural numbers are प्राकृतिक संख्याओं के गुण। तो प्राकृतिक संख्याओं के गुण की बात जब करते हैं तो देखिए सीधा से समझते हैं। If A B C are natural numbers, यदि ए बी और सी नेचुरल नंबर है तब क्या होगा। देन इसका पहला जो गुण है, तो first property of natural numbers, वो क्या कहता है कि A plus B is a natural number. It means when we add any two natural numbers, when we add or multiply, second one is also said. तो यहाँ पर, अ, एडिंग हो रहा है, यहाँ पर, अ, मल्टीप्लाई हो रहा है। तो when we add any two natural numbers or when we multiply any two natural numbers, we will get a natural number as a result. मतलब ये हुआ कि जब हम कोई दो प्राकृत संख्या को जोड़ें या कोई दो प्राकृत संख्या को आपस में गुणा कराएँ तो हमें नेचुरल नंबर ही, प्राकृत संख्या ही प्राप्त होती है। जैसे कि a plus B or a into B. Another example, uh, कुछ दू-, uh, दूसरा इसका गुण समझते हैं। Uh, another example, uh, another, uh, character, uh, it is not necessary a subtract b it will be a natural number. It means ये जरूरी नहीं है कि जब दो प्राकृत संख्याओं को आपस में घटाएँ तो हमें प्राकृत संख्या ही प्राप्त हो। ठीक है, तीसरा गुण क्या कहता है कि it is not necessary A minus B will be a natural number. अर्थात ये जरूरी नहीं है कि जब हम दो प्राकृत संख्याओं को घटाएँ तो प्राकृत संख्या ही प्राप्त होगी। चौथा इसका गुण ये कहता है it is not necessary A division B, it is not necessary A division B will be a natural number. अर्थात ये जरूरी नहीं है कि यदि हम दो प्राकृत संख्याओं को भाग दें तो प्राकृत संख्या ही प्राप्त होगी। ठीक है, अनदर और another character of natural numbers and commutative property या क्रम विनिमय का गुण। Now, when we add or multiply, okay, when we add or multiply any natural number, any sequence, a plus b or b plus a, any sequence, a into b or b into a, then addition and multiply applied commutative property, अर्थात ये क्रम विनिमय का गुण को क्या करता है, नियम को लागू करता है। हाउ, देखिए, suppose three plus two, three plus two is equal to five, yes, and R Two plus three is equal to five. तो जब हमने सीक्वेंस चेंज किया तो रिजल्ट सेम आया, किसमें? एडिशन में। मल्टीप्लाई को देखते हैं, three into two is equal to six and two into three is equal to six. तो हम ये कह सकते हैं कि जो योग और गुणा है, योग और गुणा क्या करता है? क्रम विनिमय के गुण को फॉलो करता है, जबकि subtraction and division are not applied commutative properties. ये क्रम विनिमय का गुण को जो घटाना है और भाग है वो अप्लाई नहीं करता, उस पर नियम लागू नहीं होता। और देखते हैं आगे property. Next one property of natural numbers. तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी आर साहचर्य नियम। तो साहचर्य का नियम क्या कहता है कि योग और multiply, addition and multiply applied associative properties, but subtraction and division are not applied. तो घटाव और गुणा में ये लागू नहीं होता साहचर्य के नियम, और योग और गुणा में साहचर्य का नियम लागू होता है। एक और नियम है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी या वितरण या बंटन का जो नियम है वो एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन दोनों में लागू होता है। देन ये कैसे हो जाएगा, ये वन टाइम इनके साथ और सेकंड टाइम इनके साथ, तो क्या हो जाएगा, one A into B plus A into C. ये इस प्रकार से ये मल्टीप्लिकेशन का डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होता है, जो कि योग और योग और सब्सट्रैक्शन, एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन दोनों में ये लागू होता है। सब्सट्रैक्शन में देखें तो ये इस प्रकार से हो जाएगा, A into B minus C R A into B minus A into C. तो वितरण का नियम ये दोनों में लागू होता है। तो इस प्रकार से हमने आज प्रॉपर्टीज ऑफ नेचुरल नंबर्स को जाना। अगले वीडियो में फिर होल नंबर्स, फ्रैक्शन वगैरह को जानेंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। और आ, कोशिश किए हैं कि आप अंग्रेजी माध्यम के बच्चे और हिंदी माध्यम दोनों के बच्चे जो है इसको समझ पाए, इसलिए दोनों भाषाओं का प्रयोग किया गया। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, और जो नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।